इंदोर शोहर में घरों में इलाज करने के मामले भी सामने आ रहे हैं इस बार का पता इससे लगा कि लोग मैडिकल उपकरन अपने घरों पर मंबा रहे हैं घरों में इलाज को लेकर प्रशाशन भी गोपनिय जाज कर रहा है शेहर के बंबई बागार और मच्छी बागार के लोग घरों में इलाज करवा रहे हैं इस बारे में शेहर काजी ने वीडियो जारी कर ये कहा कि लोग बिमारी से डरे नहीं कोरोना का इलाज संभव है लोग छुपाएं नहीं बल्कि अजबतार में बहतर इलाज रहे जैसा कि पिछले कुई दिनों से हम लोग तमाम अपने घरों में इबादत कर रहा है और चुकि ये भी ते हो गया है इंदोर में कि जिस तरह से हम पिछले मिलों में घरों में रहके इबादत कर रहे हैं रमदान मुझे उसी तरह से हमें घरों में रहकर अपनी इबादत करना है क्योंकि इंदोर के हालाद से सब वाकिफ हैं और इंदोर में जो बिमार हैं उनके हक में भी खास्तों से दुआ करें और सो फिसेद कोशिश से हम लोगों को ये करना होगी कि हम अप दूरियां मना कर रहें आज अखवार में ने बड़ा अफसुस हुआ कि कुछ लोग घरों में इलाज करा रहे है मेरा उन लोग से गुजारीश अपील है कि घरा ही नहीं ये बिमारी जो है इसमें काफी हर तक इसका इलाज है और इनसान ठीक होता है और इन दोर में भी देखें काफी लोग अस्पतालों से चुट्टी लेकर आ गए हैं चुट्टी हो गई है तंदुस्त हो गए बिमारी खत्म हो चुकी है तो हमें गबराना नहीं है अगर कोई शिकायद है तो हमको इलाज कराना चाहिए क्योंको इस्पताल में प्रौपर इलाज हो रहा है मुछे आज जो अख़वार के घरों के अंदर लोग कर रहे है तो है तो घरों में कैसे इलाज हो पाए आज अमरीका जैसी कांट्री के अंदर 35 जफटीजा लोग मर चुके हैं, लागोगों विमार हो चुके हैं तो अल्लह का बड़ा करम है, कि हमारे मुलकों में अल्लह ने बड़ा करम फरमा थे हैं, जाए लोग अपनी जान भी निगमा है उसकी वज़ा है कि हम लोगों ने दूरिया बना कर रिखी है और इंचालला कुछ दिन की बाते हैं इसी तना से हम अगर रहेंगे और अगर जो बिमारे इलाज कराते रहेंगे इंचालला बहुत जल्ली सब लोग तंदूर सोकर अपने घरों मे आ जाएंगे बहुत शुक्रिया सुनावाले कुछ अपने अपने अम्मान कायम फर्माओं जो बिमार हैं अल्ला उनको शिफा अता फर्माओं बहुत शुक्रिया सुनावाले कुम